नमस्कार, मैं सरिता चौधरी, राजस्थान सरकार व vedanta के C S I initiative E-Kaksha इसका टेक्निकल पार्टनर mission gyan है, आप सभी का स्वागत करती हूँ। हम लोग अध्ययन कर रहे हैं राजनीति विज्ञान की मूल अवधारणाएं और मूल अवधारणाओं के अंतर्गत आधुनिक राजनीतिक अवधारणाओं में हम लोग राजनीतिक सहभागिता के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। इससे पहले राजनीतिक सहभागिता से संबंधित दो वीडियोस हम लोग देख चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने राजनीतिक सहभागिता का अर्थ और राजनीतिक सहभागिता का अभिजातीय स्वरूप और राजनीतिक सहभागिता तथा नागरिक चेतना एक दूसरे को किस रूप में प्रभावित करती है, इसके बारे में जाना था। आज हम लोग चर्चा करेंगे राजनीतिक सहभागिता के स्वरूप क्या हैं, यानी राजनीतिक सहभागिता किन रूपों के अंतर्गत समाज में होती है। बच्चों, राजनीतिक सहभागिता के विभिन्न स्वरूप समाज के अंतर्गत प्रचलित हैं। विभिन्न माध्यमों से, विभिन्न तरीकों से राजनीतिक सहभागिता निभाई जाती है। लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं इसके स्वरूप की, कि किस प्रकार से यह राजनीतिक सहभागिता अस्तित्व में आई और किस रूप में हम इसका प्रयोग कर रहे हैं। राजनीतिक सहभागिता के मुख्य रूप से दो स्वरूप हैं, एक है विकास परक स्वरूप और दूसरा है लोकतांत्रिक स्वरूप। विकास परक स्वरूप, विकास परक स्वरूप से तात्पर्य है कि राजनीतिक व्यवस्थाओं में जब धीरे धीरे विकास हुआ और जैसे जैसे राज्य व्यवस्था या शासन व्यवस्थाओं में विकास हुआ, धीरे धीरे सहभागिता का स्तर बढ़ने लगा, तो वह है राजनीतिक व्यवस्थाओं का विकास परक स्वरूप, यानी राजनीतिक सहभागिता का विकास परक स्वरूप। और दूसरा है लोकतांत्रिक स्वरूप। राजनीतिक सहभागिता का जो लोकतांत्रिक स्वरूप है वह इस रूप में है कि जब किसी देश में या शासन व्यवस्था में लोकतांत्रिक व्यवस्था अपनाई जाती है और लोकतांत्रिक स्वरूप अपनाए जाने के कारण वहाँ के नागरिक राजनीतिक गतिविधियों में शामिल होने लगते हैं, तो वह है लोकतांत्रिक सहभागिता। देख, जैसे देखा जाए कि जो पिछले 60-65 वर्ष है उसके अंतर्गत राजनीतिक सहभागिता उत्तरोत्तर बढ़ी है, राजनीतिक सहभागिता का विकास हुआ है, राजनीतिक सहभागिता का अध्ययन गहन रूप से किया जाने लगा है। जैसे कि राजनीतिक संस्कृतियों का और किसी समाज के राजनीतिक समाजीकरण स्वरूप का अध्ययन किया जाता है, वैसे ही विभिन्न राजनीतिक समाजों के अंतर्गत जो नागरिकों की भागीदारी है शासन व्यवस्थाओं के अंतर्गत, उसका अध्ययन भी किया जा रहा है। और यह तुलनात्मक राजनीति विज्ञान के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण अवधारणा है, जिसके आधार पर विभिन्न शासन व्यवस्थाओं का अध्ययन किया जाता है कि वहाँ के नागरिक किस रूप में, किस प्रकार और किस तरह से शासन व्यवस्था के अंतर्गत शामिल होते हैं और शासन व्यवस्थाओं को प्रभावित करते रहे। मुख्य रूप से देखा जाए तो 1950 और 60 का दशक था, उसके अंतर्गत नागरिकों की सहभागिता चुनाव तक सीमित थी।
सीमित थी, अल्पकालिक थी और नागरिक उसके पश्चात किसी प्रकार से राजनीतिक गतिविधियों के अंतर्गत भाग नहीं लेते थे, यानी मतदान करने तक सीमित थी। परंतु धीरे धीरे उनकी भागीदारी विभिन्न माध्यमों से बढ़ने लगी है। जैसे वोट देना तो था ही, अब वोट देना और दिलाना, चुनाव प्रचार की गतिविधियों में शामिल होना, चंदा देना, याचिका प्रस्तुत करना, विभिन्न प्रकार की अपने मांगू प्रस्तुत करना, आंदोलन करना, धरना करना, प्रदर्शन करना। और आजकल हम लोग देखते हैं विरोध प्रदर्शन करने के लिए काली पट्टी हाथ पर बांधकर या सिर पर बांधकर लोग बाग विरोध करते हैं, झाड़ू निकाल कर, फूल देकर, हस्ताक्षर अभियान चलाकर, ऐसे इस प्रकार से वो सारी गतिविधियां क्या हैं, नागरिकों की राजनीतिक सहभागिता को दर्शाती हैं। इसका मुख्य कारण तो यह है कि जो ये दशक था 1950 से 60 का, उसके अंतर्गत नागरिकों के मध्य चेतना का स्तर बहुत कमजोर था। नागरिकों के मध्य जो शिक्षा का स्तर था वह बहुत कमजोर था। इसके कारण नागरिकों को राजनीतिक गतिविधियों का पता ही नहीं होता। और इसका मुख्य श्रेय देंगे हम एक दूसरी चीज़ को, वह है स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन की अवधारणा ने राजनीतिक सहभागिता को विकसित किया है, पल्लवित किया है, पोषित किया है। इसके कारण नागरिक राजनीतिक गतिविधियों को नज़दीक से देखने लगे, जानने लगे, शामिल होने लगे और प्रभावित करने लगे। इसके कारण जो अन्य स्तर है उसके अंतर्गत भी राजनीतिक सहभागिता का जो रूप है वह बढ़ा है। इस प्रकार से ये सभी जो बातें हैं जिनकी हम लोगों ने चर्चा की, चुनाव में मतदान करने से लेकर रैली, धरना, प्रदर्शन, चंदा देने, ये सभी राजनीतिक सहभागिता के हथियार हैं। और वर्तमान में तो बहुत महत्वपूर्ण हथियार बन गया है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया जैसे व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टा है, इनके माध्यम से हम राजनीतिक गतिविधियों को जानते हैं, सुनते हैं और अपनी क्रियाएं प्रतिक्रियाएं व्यक्त करते हैं। चाहे कितनी ही व्यस्ततम जिंदगी हो, हम राजनीतिक गतिविधियों के अंतर्गत किसी न किसी रूप में शरीक हो जाते हैं। लाइक डिसलाइक करके, कोई कमेंट करके, कोई बात जानकर, अपना विरोध प्रकट करके या अपनी सहमति प्रकट करके। इस प्रकार से सोशल मीडिया राजनीतिक सहभागिता का एक महत्वपूर्ण माध्यम बन गया है, जिसने राजनीतिक सहभागिता को और भी अधिक मुखर कर दिया है। अब पहले राजनीतिक गतिविधियों में शामिल होने के लिए व्यक्ति को बाहर जाना पड़ता था, लेकिन अब व्यक्ति के सामने राजनीतिक गतिविधियां आ रही हैं। अब व्यक्ति उसके अंतर्गत शामिल होने को विवश हो रहा है सोशल मीडिया के कारण। इस प्रकार से कहा जा सकता है कि समाज इतना विकसित होगा, राजनीतिक सहभागिता का संबंध उससे उतना ही अधिक घनिष्ठ होगा। जितना समाज का रूप आधुनिक होगा, विकसित होगा, शिक्षित होगा, उतना ही राजनीतिक सहभागिता का रूप भी बढ़ता जाएगा। तो समाज के विकास से राजनीतिक सहभागिता का संबंध घनिष्ठ रूप से है।
और राजनीतिक सहभागिता का संबंध घनिष्ठ रूप से लोकतंत्रात्मक व्यवस्था से भी है। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि लोकतंत्र और राजनीतिक सहभागिता दोनों अविभाज्य हैं, दोनों को अलग नहीं किया जा सकता, इनका विभाजन नहीं किया जा सकता। इसकी पैरवी करते हुए पेरी महोदय कहते हैं, देखो बच्चों, पेरी महोदय कहते हैं कि राजनीतिक सहभागिता से संबंधित प्रत्येक पुस्तक लोकतंत्र से संबंधित है। पेरी ने पुस्तक की बात की है, याद करने का ट्रिक है। राजनीतिक सहभागिता से संबंधित प्रत्येक पुस्तक लोकतंत्र से संबंधित है, यानी राजनीतिक सहभागिता लोकतंत्र से संबंधित है पूरी तरह से। इसी प्रकार से काश और मार्श ने भी लोकतंत्र व राजनीतिक सहभागिता के संबंध की पैरवी करते हुए कहा है कि राजनीतिक सहभागिता की धारणा लोकतांत्रिक राज्य की अवधारणा के केंद्र में अवस्थित है। काश और मार्श केंद्र की बात करते हैं कि राजनीतिक सहभागिता की धारणा लोकतांत्रिक राज्य की अवधारणा के केंद्र में अवस्थित है। जितनी राजनीतिक सहभागिता मजबूत होगी उतना उसका केंद्र मजबूत होगा और उतनी ही फिर लोकतांत्रिक व्यवस्था मजबूत होगी। इस तरह से काश और मार्श कहते हैं कि राजनीतिक सहभागिता की धारणा लोकतांत्रिक व्यवस्था के केंद्रीय धारणा है, केंद्र में अवस्थित है। इसी प्रकार से वर्बा व नी ने कहा है कि जहां निर्णयों में कम लोग भाग लेते हैं वहां लोकतंत्र का अंश कम होता है और जहां निर्णयों में भागीदारी अधिक होती है वहां प्रभावी लोकतंत्र पाया जाता है। वर्बा व नी निर्णयों की बात करते हैं। निर्णयों पर जोर देते हुए वर्बा व नी कहते हैं कि जहां निर्णयों में कम लोग भाग लेते हैं तो वहां पर लोकतंत्र कम है, यानी राजनीतिक सहभागिता कम है तो लोकतंत्र भी कम है, और जहां पर राजनीतिक सहभागिता अधिक है, अधिक लोग निर्णयों में भाग लेते हैं तो वहां पर प्रभावी लोकतंत्र है। इस प्रकार से वर्बा व नी ने कहा है कि यदि सहभागिता बढ़ती है निर्णयों में तो लोकतंत्र भी बढ़ता है, और यदि सहभागिता कम होती है तो लोकतंत्र भी कमजोर होता है। यहाँ यह भी ध्यान देने वाली बात है कि वर्बा व नी ने राजनीतिक सहभागिता से तात्पर्य निर्णयों से लगाया है। इंपॉर्टेंट है बच्चों, एग्जाम्स के लिहाज से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, छोटा प्रश्न भी बनता है। पेरिक्लीज ने कहा है कि लोकतंत्र की निराली विशेषता यह है कि उसके नागरिकों को प्राप्त भूमिका क्या है। नागरिकों को प्राप्त जैसी भूमिका होगी वैसा ही लोकतंत्र होगा। यदि नागरिकों की सकारात्मक सहभागितापूर्ण भूमिका है तो वह लोकतंत्र मजबूत लोकतंत्र बनता है, स्वस्थ लोकतंत्र बनता है। और यदि नागरिकों को राजनीतिक गतिविधियों के अंतर्गत भाग लेने की, क्रिया प्रतिक्रिया करने की कोई भूमिका प्राप्त नहीं है तो वह कमजोर लोकतंत्र बनता है। यह कहा था पेरिक्लीज ने। इस प्रकार से बेंजामिन बार्बर का कथन भी देखते हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि सशक्त सहभागी लोकतंत्र कमजोर लोक उदार लोकतंत्र की तुलना में बेहतर विकल्प है।
कम उदार लोकतंत्र की तुलना में बेहतर विकल्प है और उदार लोकतंत्र को इन्होंने कमजोर बताया है और जो सहभागी लोकतंत्र है वह अच्छा बताया है। बेंजामिन बार्कर कहते हैं कि सशक्त सहभागी लोकतंत्र कमजोर उदार लोकतंत्र की तुलना में अधिक बेहतर है। तो लोकतंत्र का उदार स्वरूप अपनाया गया है, लेकिन यदि उसमें सहभागिता नहीं है तो वह निरर्थक है। तो लोकतंत्र का कौन सा स्वरूप सशक्त है? सहभागी लोकतंत्र, जिसमें जनता अधिक से अधिक भाग लेती है और वह भी डायरेक्ट। यह कहते हैं बेंजामिन बार्बर। बेंजामिन बार्बर कहते हैं कि यदि नागरिक बिना किसी माध्यम के, बिना किसी मध्यस्थ के, बिना किसी प्रतिनिधि के प्रत्यक्ष रूप से शासन व्यवस्था में भाग लेते हैं, वह है सहभागी लोकतंत्र। और जो उदार लोकतंत्र है वह प्रतिनिध्यात्मक लोकतंत्र का रूप माना है। तो कहते हैं कि जो उदार लोकतंत्र की तुलना में सहभागी लोकतंत्र ज़्यादा अच्छा है, जिसमें जनता डायरेक्ट भाग लेती है बिना किसी माध्यम से या बिना किसी प्रतिनिधि के चुनाव से, यानी सीधे शासन में भाग लेने की प्रक्रिया है, वह लोकतंत्र को मजबूत बनाती है। इस प्रकार से हम लोगों ने देखा है कि पुरातन समय के अंतर्गत राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्थाएं थी और आज अधिकांश देशों के अंतर्गत लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्थाएं अपना ली गई हैं। और जहाँ कहीं थी भी उनका स्वरूप अब विखंडित हो गया है और वे भी लोकतंत्र की ओर अग्रसर हो रहे हैं। इस प्रकार से देखा जा सकता है कि जनता की जैसे जैसे अपेक्षाएं अधिक बढ़ रही हैं, लोगों की निरंतर शासन से अपेक्षा, निरंतर भागीदारी और उन अपेक्षाओं के कारण वे शासन की नीतियों को लगातार प्रभावित करने लगे हैं। जनता की दखलंदाजी शासन के अंतर्गत अधिक होने लगी है, तो शासन व्यवस्थाओं का स्वरूप भी बदल गया है। अब राजशाही से लोकशाही की परंपरा प्रारंभ हो गई है और लोकशाही के अंतर्गत भी जनता की जब अधिक अपेक्षाएं बढ़ी है तो वह स्वरूप आया है प्रतिनिधियात्मक रूप में। प्रतिनिधियात्मक रूप में कैसे? जहां जनता शासन की सभी गतिविधियों में शामिल नहीं हो सकती तो उन्होंने वैकल्पिक व्यवस्था उदार लोकतंत्र की अपनाई है और इस उदार लोकतंत्र के अंतर्गत ही अधिक सहभागिता निभाकर राजनीतिक सहभागिता को अधिक मजबूत करना चाहती है। अपने प्रतिनिधियों पर विभिन्न विधियों के माध्यम से, विभिन्न क्रियाओं के माध्यम से नियंत्रण स्थापित करके, और यदि प्रतिनिधि कुछ गलत करते हैं, अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन नहीं करते हैं, जनता के हितों की अनदेखी करते हैं, तो वे विरोध करते हैं या प्रतिनिधि पर इस प्रकार से दबाव डालते हैं या ऐसी विभिन्न गतिविधियां करते हैं जिनके माध्यम से प्रतिनिधि को जनता के प्रति उत्तरदायी होना ही पड़ता है। यानी कह सकते हैं कि लोकशाही में सैद्धांतिक प्रक्रिया से आगे बढ़कर अब प्रतिनिधियात्मक लोकतंत्र अपनाया गया है और जो कि राजनीतिक सहभागिता को आकार देता है, जनता को विभिन्न अवसर प्रदान करता है जिसके माध्यम से वह शासन में शामिल हो पाती है। इस तरह से बच्चों हम लोगों ने अध्ययन किया राजनीतिक सहभागिता के विभिन्न स्वरूपों का, जिसमें हम लोगों ने लोकतांत्रिक स्वरूप और विकास परक स्वरूप जाना। हमने यह भी जाना कि उदार लोकतंत्र व्यवस्था के अंतर्गत नागरिकों के द्वारा किस प्रकार से राजनीतिक सहभागिता निभाई जा सकती है। इसके साथ ही हमने यह भी जाना कि राजनीतिक सहभागिता लोकतंत्र का अविभाज्य रूप कैसे है, या लोकतंत्र और राजनीतिक सहभागिता किस प्रकार से अविभाज्य है। आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे राजनीतिक सहभागिता के विविध तरीकों की। तब तक के लिए विदा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।